महान धावक और फ्लाइंग सिख के नाम से मशहूर मिल्खा सिंह का शुक्रवार देर रात निधन हो गया। मिल्खा सिंह इक्यानवे साल के थे। पिछले महीने उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद उनकी तबीयत लगातार बिगड़ रही थी। शुक्रवार को अचानक उन्हें बुखार आया और ऑक्सीजन लेवल नीचे चला गया। चंडीगढ़ के पीजीआई अस्पताल में देर रात उन्होंने आखिरी सांस ली। पीएम मोदी ने मिल्खा सिंह के निधन पर दुख जताया है। बता दें कि मिल्खा सिंह का कोविड टेस्ट बुधवार को निगेटिव आया था, जिसके बाद उन्हें कोविड आईसीयू से सामान्य आईसीयू में भेज दिया गया था और डॉक्टरों की टीम उनके स्वास्थ्य पर नज़र रख रही थी। मगर शुक्रवार को अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी और उन्हें बचाया नहीं जा सका। बता दें कि बीते रविवार को ही मिल्खा सिंह की पत्नी निर्मल कौर का कोरोना के कारण मोहाली के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया था। आईसीयू में भर्ती होने के कारण मिल्खा सिंह पत्नी के अंतिम संस्कार में शामिल नहीं हो पाए थे। मिल्खा सिंह की 17 मई को कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें मोहाली के फोर्टिस अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। इलाज के बाद उनके स्वास्थ्य में सुधार होने के चलते और कोरोना रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद 31 मई को उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिल गई थी। मगर 3 जून को अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी और ऑक्सीजन लेवल गिरने लगा, जिसके बाद उन्हें पीजीआई में भर्ती कराया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिल्खा सिंह के निधन पर ट्वीट किया, हमने एक महान खिलाड़ी को खो दिया है जिन्होंने देश की कल्पना पर कब्जा किया। असंख्य भारतीयों के दिल में उनके लिए खास जगह थी। उनके व्यक्तित्व ने उन्हें लाखों लोगों का चहेता बना दिया। उनके निधन से दुखी हूँ। पीएम ने लिखा कि मैंने कुछ दिन पहले ही मिल्खा सिंह जी से बात की थी, मुझे नहीं पता था कि यह हमारी आखिरी बात होगी। चार बार के एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता मिल्खा सिंह ने उन्नीस सौ अंठावन राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक हासिल किया था। उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हालांकि 1960 के रोम ओलंपिक में था, जिसमें वह 400 मीटर के फाइनल में चौथे स्थान पर रहे थे। उन्होंने 1956 और 1964 ओलंपिक में भी भारत का प्रतिनिधित्व किया। उन्हें उन्नीस सौ उनसठ में पद्मश्री से नवाजा गया था। फ्लाइंग सिख के नाम से मशहूर मिल्खा सिंह को दुनिया के हर कोने से प्यार और समर्थन मिला। मिल्खा का जन्म अविभाजित भारत, जो इस समय पाकिस्तान में है, वहाँ हुआ था, लेकिन आज़ादी के बाद मिल्खा सिंह हिंदुस्तान आ गए। मिल्खा की प्रतिभा और रफ्तार की वजह से ही उन्हें फ्लाइंग सिख का खिताब मिला था। तत्कालीन पाकिस्तानी प्रधानमंत्री फील्ड मार्शल अयूब खान ने उन्हें यह नाम दिया था। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।